हेलो स्टूडेंस वेलकम बैक तो संजरी अकाडमी आयम बुष्ट्रा लास लेक्षर में हमने इस रियक्शन के टर्मिनलोजी के बारे में पढ़े थे अब इस लेक्षर में हम लोग उसका रियक्शन करेंगे ओके स्टूडेंस सबसे पहला हमारा फॉर्स टैप है जो कि है ग् अब इस लेक्चर में हम लोग रियाक्शन्स देखेंगे अब आपको यह तो पता होगा कि एटीपी क्या है है एक्जोकाइनेस क्या है फिर ग्लुकोस 6 फोस्फिट क्या है यह सारी चीज़े आपको क्लियर हुई होगी अगर नहीं भी हुई है तो आप लोग मुझे कमेंट कर सब्सक्राइं आप में अब लोगों को और क्लियर करतूंगे उसमें अलुके स्टूदिन्स तो आप ही देख यह हमारा ग्लुकोसलों हम लोग एक्जोकाइनेस के रियाक्शनमें रियाक्शनमें क्या मिला एक्लीकोस 6-phosphate यह जो पी हमारा मिग ग्लोकोस थेसेंट's इतना क्लेर हुआ अब नेग्स्ट हमारा STEP तू जो है हमारा फॉस्फोग्लुकोज ख्या है इसopenban में इंटर कन्वart जन गा इस्यांट में ऑगा स्टूडिंग सेंटर कन्वर्जन होगा अब हमारा है step two step two camera phosphoglucose यहां पर यह रियक्शन में इंटर कनवर्जन होगा यानि कि ग्लुकोस जो है फ्रुक्टोस में चेंज होगा किसमें फ्रुक्टोस में तो यहां पर ग्लुकोस इक्स फॉस्फिट को हम लोगोंने किसे रियक्शन किये फॉस्फो फॉस्फोग्लुकोस आइसोमरेस से फॉस्फोग्लुकोस आइसोमरेस क्या होता है यह में आप लोगों को जो ग्लुकोस का मॉलिकिलर फॉर्मुला है तो यहां पर आप लोग कांट कर सकते हो यह हो गया हमको क्या चीए ओ ओ शिक्स कारबन हो गया अबको क्याशिए ओ उसे तो यह रहा हम 1 2 3 4 5 6 is that clear students कैसे हमारा ग्लूकोस का फॉर्मूला मिला हम लोगों को अब थर्ड स्टेप थर्ड स्टेप क्या है हमारा फॉस्फो फॉक्टो काइनिस यह जो पी एफ के है न यह पी एफ का फॉल फॉर्म यह है फॉस्फो फॉक्त कानेस अब यहाँ पर फॉक्तो फॉस्फ्फेट यहाँ पर फॉस्फ्फेट यहाँ पर यहाँ क्या पर यहाँ पर क्या है चलारी इतीपे projets वहीuen वन में मैंगनीशियम है इसके साथ अम लोगों कि यह तो हमें क्या मिला फॉक्टोस 16-22-phosphate मतलब यहां पर हमें fructose मिला प्लस ADP प्लस hydrogen मिला is that clear students next है हमारा step 4 Eldolase Eldolase क्या होता है यह यह एक enzyme है यह एक enzyme है जो sugar molecules को यहने हमारे जो fructose है वो sugar sugar है तो जो sugar molecules होते है ना उसको यह convert करता है energy में इसको हम लोग Eldolase बोलते हैं अब यहां पर हमारा जो fructose 1-6-22-phosphate जो था इसको हम लोग ने reaction किये तो हमें यहां पर दो चीज़े मिली एक तो मिला हमें dehydro acid dehydro oxide acetone phosphate यानि कि धा और यहां पर हम लोग को दूसरा मिला glyceral dehydrate 3-phosphate gap यह short form ही लिखा हुआ students यह इसका full form है अगर हम लोगों को जिसे full form ने तो हम लोग यह यूज कर सकते हैं ओके तो यहां पर हम लोगों क्या मिला यहां पर लोगों स्टुडेंस त्री कार्बन की चेन इसलिए हम लोगों को यहां पर ट्राइब इपनाप है डी हाइड्रो ओक्सी डी हाइड्रो ओक्सी असेटोन फोस्ट यह हमारे साइकल में भी पात्वे साइकल में इंक्लूड है है जैसे के क्रैप साइकल होगे कैल्वीन साइकल के यह यह सारे पार्फिज में इंक्लूड है ओके स्टुडेंस तो उससे हमें अब यह दो एडिशन हुआ तो यह क्या मिला में ट्राइफॉस्फेट आइसोमरेज मिला यानि कि ट्री आइएम क्लिया हुआ स्टुडेंस तो वहां पर हम लगों को ट्राइफ फॉसफेट आइसोमरेज मिला तो वही हमारा स्टेप फाई है अब यह क्या है ग्लीसिरल डिहाइडरेट त्री फॉसफफेट यह इसा कंपाउंड क्रिस्टिल कंपाउंड है जो इंटर्मीडियेट करता है जब हमारा ग्लुकोस का ब्र विधिएडरयों उसको रिडाक्षोर करते हैं लिए उसमें से हेडोजएड़ निकल जाते हैं नीकल यहनुत देख स्टूडेंस यहां यह मारा लीयक्शन रॉसफफेट यहां पर रियंक्शन हो रहा है रिडॉक्शन तो में लुए और उसके सब्सक्रीश मिला नदीएज मतलब होता है रेडियूस तो रिडुक्षन होना वहां पर यह clear हुआ students, oxidation और reduction क्या होता है, reduction यानि कि oxygen का removal होना और hydrogen का add होना इसे हम लोग reduction बोलते हैं और oxidation क्या होता है, जहां पर hydrogen का removal होता है और oxygen का addition होता है, clear हुआ इतना screenshot लेड़ो students next step, step 7, phosphoglycerate kinase, यह कैसे enzyme है, जो catalyze करता है, reversible transfer करता है हमारे phosphate group का यहां पर देखो students, 1,3, bio phosphoglycerate था, तो उसमें क्या add था, plus ADP था, जब हमने reaction की है, यह जो PGK है ना, यह इसका full form है, phosphoglycerate kinase phosphoglycerate kinase, इसका short form यहां पर लिखा हुआ है, PGK, और यहां पर हम लोग Mg, Mg यहने हमारा magnesium था, तो वहां पर हम लोगने इसके साथ react करें, तो हमें क्या मिला, 3 phosphoglycerate, plus ADP, तो यहां पर reversible transfer हुआ, phosphate group का, clear हुआ इतना आपको, next है हमारा step 8, step 8 के हमारा phosphoglycerate mutase, यह कैसे enzyme है, जो हमारे step 8 में आता है, glycolysis के, catalyze करता है हमारे phosphoglycerate, जो third carbon पर होता है, उसको हमारे second carbon पर बीज़ देता है, देखो, यहां पर 3 phosphoglycerate है, यहां पर यह डाइग्राम में, तो यहां पर reaction किसके साथ की, हमें phosphoglycerate mutase के साथ reaction किये, तो हमें क्या मिला, 2 phosphoglycerate, यहां यहां पर reaction हुआ, फॉस्पोड फॉस्पोड ग्रूप कहां पर आ गया, second carbon पर आ गया, क्लियर हुआ यह, next step and step 9, यहां पर हमारा क्या होगा, एनॉलेस के साथ reaction होगा, कि मैंने आप लोगों को बता ही थी के एनॉलेस होता क्या है, एनॉलेस इसे enzyme है, जो catalyze कता है, 2 phosphoglycerate को, phosphoenol pyruvate में, यहां पर जो भी reaction हुआ, जब लोग एनॉलेस के साथ reaction किये, तो हमें क् फॉसफोenol pyruvate प्लस water, H2O मिला, ओके, इतना क्लियर हुआ, अब यहां पर आते हैं हमारा last step है, step 10, pyruvate kinase, pyruvate kinase में क्या होता है, यहां पर जो हमारा फॉसफोenol pyruvate होता है, यह convert होता है, यहनि कि जो हमारा, मैंने बोली थी, जो glucose convert होता है, हमारा pyruvate में, तो वो यहां प होता है, यहां पर फॉसफोenol pyruvate के साथ, ADP, यहनि कि एडेनोसीन डाइफोसफेट प्लस हाइड्रोजन का reaction किसके साथ होता है, pyruvate kinase के साथ, जब हमारा reaction होता हमें क्या मिला, pyruvate मिलता है, और एक मॉलीक्यूल मिलता है, ATP का, is that clear, ATP क्या है हमारा, एडेनोसीन ट्राइफो स्क्रीन शॉर्टे लो सुडेन्स इसका, थैंक्स फो वाचिंग माई वीडियो, अगर आपको मिरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूले, मिलते हैं, नेक्स वीडियो में, अब यह तो हमारा हो गय अब नेक्स वीडियो में, हम लोग देखेंगे, ट्राइकार्बोगजिलिक ऐसेट साइकल, जो के हमारा क्रेब साइकल है, ओके स्टूडेंस